agneepath yojana, जिसके विरोध में युवा इस वक्त सड़कों पर प्रदर्शन कर रहे हैं। दरअसल तीनों सेनाओं में भर्ती के लिए नरेंद्र मोदी सरकार ने agneepath yojana को लागू किया है, लेकिन अभी भी बहुत से लोगों को agneepath yojana के बारे में पता भी नहीं है। हालांकि नरेंद्र मोदी सरकार ने इस योजना को चालू करने में दमखम लगाया है और जगह-जगह पोस्टर लगवाए, सोशल मीडिया के माध्यम से जोरों शोरों से प्रचार प्रसार किया। लेकिन जब किसी देश का युवा किसी कानून को लेकर सड़कों पर उतर आए तो कहीं ना कहीं उस कानून पर प्रश्न चिन्ह तो लग ही जाता है। लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि यह agnipath yojana है क्या, जिसके लिए युवाओं में इतना आक्रोश है। बीते मंगलवार को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने तीनों सेनाओं के अध्यक्षों की मौजूदगी में agnipath yojana का ऐलान किया था। अब भारत में तीनों सेनाओं में भर्ती agnipath yojana के माध्यम से ही होगी। इस योजना के तहत भारत का युवा 4 साल के लिए अग्निवीर सेना का हिस्सा बनेंगे। यानी कि अब इस योजना के चलते भारत के वीर केवल 4 साल के लिए ही भारतीय सेना का हिस्सा बन सकेंगे और अगर इन 4 सालों में जिसने अच्छा काम किया होगा उसमें से केवल 25% युवा ही आगे अपना कार्यभार संभालेंगे और बाकियों को उनके घर भेज दिया जाएगा। इस बीच अग्निवीरों को तीस हज़ार रुपये के मासिक वेतन पर रखा जाएगा। चौथी साल में वेतन बढ़ाकर चालीस हज़ार कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ 4 साल के बाद अग्निवीरों को लगभग 12 लाख रुपए की धनराशि दी जाएगी, जो कि उनके मासिक वेतन से अलग होगी। अब इस योजना से जुड़े और भी कुछ नियम हैं, उनके बारे में जान लेते हैं। इस योजना में आवेदन करने वाले युवाओं की आयु 21 से 23 साल के बीच होनी चाहिए। नंबर 2, उम्मीदवारों का नामांकन सेवा अधिनियम के तहत 4 साल के सेवा काल के लिए होगा। नंबर 3, चयन प्रक्रिया में कोई बदलाव नहीं होगा। नंबर 4, मेरिट और 4 साल के सेवा काल के दौरान किए गए प्रदर्शन के आधार पर केंद्रीयकृत और पारदर्शी मूल्यांकन किया जाएगा। यानी कि इन सब चीज़ों को देखते हुए आपको आगे सेना की सेवा करने का मौका मिलेगा। जोखिम, राशन, वर्दी और उपयुक्त यात्रा में छूट मिलेगी। सेवा काल के दौरान अगर अग्निवीर की मृत्यु होती है तो उनके घर वालों को 44 लाख रुपए की धनराशि दी जाएगी। यह तो थी भारत सरकार की agnipath yojana की स्कीम। अब जानते हैं कि युवा यानी हमारे देश का भविष्य योजना का विरोध क्यों कर रहा है। जब आप किसी बुक सेंटर के पास से निकलते हैं तो अक्सर आपने उसके बाहर लगे हुए बोर्ड को देखा होगा जिस पर कई तरह के पर्चे लगे हुए दिख जाते हैं। उन पर लिखा होता है कि बैंकों में इस पद के लिए बम्पर भर्ती, रेलवे में बम्पर भर्ती, इसमें बम्पर भर्ती, उसमें बम्पर भर्ती। लेकिन धीरे-धीरे भारत सरकार और राज्य सरकार सब सेक्टरों को प्राइवेटाइजेशन करती जा रही है, जिससे देश के लाखों युवा जो दिन रात मोटी-मोटी किताबों में अपनी आंखें फोड़ कर तैयारी करते हैं, उनका हौसला और मनोबल दोनों टूट जाते हैं।
ज़्यादातर बैंकों को प्राइवेट कर दिया गया है। सरकार रेलवे की बात करें तो उसको भी पूर्ण रूप से प्राइवेट करने की बात कर रही है। केवल 10 प्रतिशत कर्मचारी ही रेलवे में सरकारी रहेंगे और अब जिसमें भारत सरकार सबसे ज़्यादा नौकरियां निकालती थी वो है डिफेंस, और जिसमें agnipath yojana के तहत वह भर्तियां भी एक तरह से ख़त्म हो जाएंगी। 4 साल की नौकरी के बाद भारत का युवा 12 लाख रुपए लेकर दर दर भटकेगा और युवाओं का मानना है कि इस योजना के जरिए भारत सरकार सेना की पेंशन को भी पूर्ण रूप से ख़त्म करने की योजना बना रही है। इस योजना का विरोध कई पूर्व सैनिकों ने भी किया है, लेकिन इस बात पर एक सवाल तो बनता है। वो सवाल है यह कि अगर हमारे देश के वीर जवानों की पेंशन बंद करने का प्रयास किया जा रहा है, नेताओं की पेंशन बंद करने की बात कोई क्यों नहीं करता? यह सवाल छात्रों के द्वारा उठाया जा रहा है। एक आरटीआई के माध्यम से मिली जानकारी के अनुसार वर्तमान में लोकसभा में 3580 पूर्व सांसदों को अभी भी पेंशन दी जा रही है। दो सौ अड़सठ पूर्व सांसदों के बाद उन पर आश्रित लोगों को पेंशन दी जा रही है। राज्यसभा के 508 पूर्व सांसद अभी तक पेंशन पा रहे हैं, जबकि राज्यसभा के 219 पूर्व सांसदों के बाद उन पर आश्रितों को पेंशन दी जा रही है। वर्ष 2017-18 के आंकड़ों की माने तो देश में पूर्व सांसदों की पेंशन पर हर महीने अट्ठावन करोड़ रुपए खर्च हो रहे थे और यह खर्च 2018-19 में बढ़कर 70 करोड़ 50 लाख प्रति माह हो गया। इससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि साल के एक साल में नेताओं के ऊपर पेंशन के लिए कितना रुपया खर्च होता है और सेनाओं के वीरों को जो कि अपनी जान जोखिम में डालकर देश की रक्षा कर रहे हैं, उनको पेंशन देने में नेताओं के पेट में दर्द होता है। यही नहीं, देश के कई राज्य ऐसे हैं जिनमें विधायक अगर सांसद बन जाए तो वह सांसद होने की सैलरी तो लेता ही है, साथ ही साथ विधायक की पेंशन भी उसको दी जाती है। क्योंकि ये नेताओं को पैसा मिलता है तो इसका कोई भी नेता विरोध नहीं करता। लेकिन नेताओं की पेंशन योजना में सुधार होना चाहिए और यही कारण है जब देश का युवा अपने हक मांगने के लिए नेताओं से इनकी पेंशन के लिए सवाल पूछता है तो इनकी बोलती बंद हो जाती है। लेकिन फ़िलहाल देश का युवा जिस तरीके से विरोध कर रहा है, हिंसक प्रदर्शन कर रहा है, सार्वजनिक संपत्तियों को क्षति पहुंचाने का कार्य कर रहा है, यह पूर्ण रूप से गलत है और यह सब अपराध की श्रेणी में आता है। अगर सरकार की किसी बात या कानून का विरोध करना है तो शांतिपूर्ण तरीके से और बिना किसी हिंसक प्रदर्शन के करना चाहिए। हमारी भी देश के युवाओं से अपील है कि देश में इस तरह के हिंसक प्रदर्शन न करें। भारत देश लोकतांत्रिक देश है, यहाँ पर हर व्यक्ति विशेष को अपनी बात कहने का हक है, लेकिन शांतिपूर्ण तरीके से।
उम्मीद है इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी। अग्निपथ क्या है, अग्निवीर क्या है और ये जो देश के युवा इसको लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं वह क्यों कर रहे हैं, ये सब जानकारियाँ आपको पसंद आई होंगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि हर नए आने वाले वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।